नमस्कार दोस्तों आप सब का बहुत स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं हर्षण महता के बारे में दोस्तों मैं वेब सिरीज देख रहा था स्केम 1992 तो उसमें जब मैंने हर्षद महता के करेक्टर को देखा तो मुझे एक मेडिसिन याद है वेने ट्रब एल्बम यूँ तो वेने ट्रब एल्बम जो है एज इटीज जो है वो हर्षद महता जैसी नहीं है पर उसके कुछ फिजीकल सिम्टम और मेंटल सिम्टम हर्षद महता से मिलते हुए है इसे लिए जो है आपको थमदेल में भी हर्षद महता दिखाए दिया होगा दोस्तों हम यदी बात करें वेने ट्रब एल्बम के बारे में और आप आपने यदी स्कैम 1992 देखी हो तो मुझे कमेट में जरूर बताइएगा और यदी आपने नहीं देखी है तो आप उसके कुछ शॉट्स देख लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि काफी अच 2 सारी परेशाणियों में यूज की जाती है यह थि उस प्रकार के पेशियट को बहुत जादा गुकार आया है तो फॉरेट पर जाएगा घवराहत हो रही है तो फॉरेट पर पसीर आ जाएगा और उसकी पूरी बॉडी जो है वो cold रहेगी ठटी रहेगी अब यदि हम इसकी फिजिकल सिम्टम की बात करें तो जैसे मैंने बताया था हर्षत मेता का जो करेक्टर जो निवहा रहे हैं वेब सीरीज में उट से कुछ न कुछ मिलता जूलता है जैसे वेरेट्रम एल्मम का जो पेशन होता है दोस्तों उसकी जो नोज होती है वो पिक प है और लिप जो है ब्लैक है अब यदि हम इसके मेंटल सिम्टम की और जाए तो वेरेट्रम एल्मम जो है इस्पिरिच्वल परसन होता है है उसको रिलीजियस मेनिया होता है साथ में बहुत सारी प्रेयर्स भी करता है पर तो उसको डर होता है कि उसकी जो पोजिशन बनी है इसके साथ में इसकी एक बहुत ही खास बात है जो एक आपने वह वैप सिरीज देखी हो तो आपको याद आएगा कि जो वेरेट्रम एल्बम होता है वह अपनी कही हुई बात को मतलब अपनी जो बात है वह किसी अधर परसन से जब करता है और जब दूसरा परसन उसको न मतलब कि इस टाइप की उसके प्रसनाल्टी होती है कि अपनी ही बातों को वह काटने लगता है इसके साथ में दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि cold sweat इसकी सारी चीज़ों में देखने को मिलेगा यदि मैं females की बात करो तो उनमे डिस्मेनूरिया एक लिए बहुत अच्छी दवाई है डिस्मेनूरिया में भी यदि आपको पसीना आ रहा है forehead पे काफी अच्छी दवाई ये साबित हो स साथ दोस्तों इसके काफी सारे symptom है इसी के साथ एक symptom यह आता है दोस्तों talking about others fault है रहा मतलब दूसरों के fault के बारे में ही बात करते रहते हैं इस type के patient इसी type के होते हैं कि दूसरे के जो fault होते हैं उसी के बारे में बात करना उनको काफी पसंद होता है साथ ये जो patient होते हैं का बहुत ज्यादा दिमाग होता है तो मतलब अपना काम बनाने के लिए सारे लोगों का यूज कर लेते हैं और साथ में जो है उन लोगों को जो है काफी फिर होता है फिर किसका होता है गौर्ट का फिर होता है जैसे मैंने बता है सोसाइटी में पोजिशन का वी फिर होता है साथ में इनको इमेजिनरी डिजीज की प्रॉब्लम होती है जैसे इस प्रेगनेंटी जो है यह खुदी इमेजिन करने लग जाती है कि मैं प्रेगनेंट हूं और कुछ समयबान मुझे बेभी होने वाला है तो इस प्रकार की मेंटल इल्डे सेदी किसी फिमेल को है तो जिशी तुरूब से वेडेटरम एल्बम के कुछ ही डोस से वो ठीक हो सकती है अब यह हम इमेजिनरी डिजीज की ही बात कर रहे है तो इसमें एक सिम्टम यह आता है कि इमेजिनरी इंसेरटी मतलब कि वेक्ति खु बता है था कि इसके हेट के सिम्टम में जो है ऐसे सेंचेशन होता है जैसे जो बर्फ है फेरा बर्फ का एक बाल एक बातलब आइस क्यूब जो है वो उसके वर्टेकस में रख दी गई हो इतना तनक थेंचेशन उसको मैसूर। अब यह इसके क्रेविक्स की बात करें तो इसको जो है एसीड और कोल्ड जो ड्रिंक होती है काफी अच्छी लगती है एक डॉक्टर से मैं मिला था जिनोंने वेटरम एल्बम के बारे में मुझे बताया था तो उन्होंने बताया कि उनके पास में पेशेंट आया था जो तो जब पेशेंट से पूछा गया कि आपको क्या खाना या क्या पीना अच्छा लगता है जब आपको उल्टी और दस्त होते हैं तो उसको वेटरम एल्बम कुछ डोस दिये गाए जिससे उसकी परिशानी जड़ से खतम हो गई तो जो वेटरम एल्बम है दोस्तों वो ठं के लिए अब इसकी थश्ट की ही बात करने को पसंद होता है दोस्तों काफी शॉट मैंने वेटरम एल्बम को आपको बताने की कोशिश की है दोस्तों आशागरता हूँ आपको समझ में आया होगा और यह दिन नहीं आया है तो इस वीडियो को फिर से एक बाद देख लीजि देखेगा ताकि आपको और भी अधिक जानकरी वेरेक्टरम एल्मम के वारे में मिल सकें दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कीजिए शेयर कीजिए यह आप फेस्बुक के माध्यम से मुझे देख रहे हैं तो फेस्बुक पर हमें फॉलो कीजिए इंस्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार